दोस्तों, fire, जिसे हिंदी में आग भी कहते हैं, ये हमारे डेली लाइफ का एक पार्ट है। इसे हम बचपन से जानते और देखते हुए आए हैं। तो दोस्तों, एक fire के लिए कौन से एलिमेंट्स ज़रूरी हैं, कितनी एयर चाहिए या कहें ऑक्सीजन चाहिए उसे जलने के लिए, fire triangle क्या होता है, firetetrahedron क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं ये आग, किचन fire किस क्लास में आते हैं, इलेक्ट्रिकल fire किस क्लास में आते हैं, इन सारे सवालों का जवाब आज हम इस video में जानेंगे, वो भी एकदम टेक्निकल एंड स्टैंडर्ड वाइज, वो भी आपके अपने लैंग्वेज में। तो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस चैनल में जिसका नाम है SAFETYSKILL। तो दोस्तों, शुरू करते हैं fire के डेफिनेशन से। ठीक है, जो fire का डेफिनेशन है वो बहुत ही सिंपल है और ये हर Interview वगैरह में भी पूछा जाता है। एज ए safety प्रोफेशनल आपको ये जानना बहुत ज़रूरी भी है। Fire is a chemical and exothermic reaction in which fuel reacts with oxygen at required temperature. As a result, heat, smoke and light is liberated. Light smoke helps to identify the fire and heat acts as a secondary source of ignition. तो दोस्तों, ये हिंदी में इसका क्या अर्थ होगा कि fire एक केमिकल, एक रासायनिक और एक्सोथर्मिक, एक्सोथर्मिक उसे कहते हैं जिससे, जिस रिएक्शन से हीट जनरेट होता है, उष्मा निकलती है। तो fire एक केमिकल और उष्मा उत्सर्जित करने वाली रिएक्शन है जिसको जलने के लिए फ्यूल चाहिए यानी ईंधन, ऑक्सीजन चाहिए जो कि हवा में मिलता है, और टेम्परेचर चाहिए, रिक्वायर्ड टेम्परेचर, क्योंकि हर, अ, फ्यूल का अलग-अलग टेम्परेचर होता है, बर्निंग पॉइंट होता है। ठीक है, जितना, जितना जल्दी एक कागज़ जलेगा उतना ही लेट से एक लकड़ी जलेगा। ठीक है, इसलिए सबका बर्निंग पॉइंट डिफरेंट होता है। तो रिक्वायर्ड टेम्परेचर चाहिए तभी वो जलेगा। ठीक है, और जब ये जलेगा तो क्या-क्या निकलेगा, हीट यानी गर्मी, स्मोक यानी धुआं और लाइट, ये तीनों चीज़ उस fire में से निकलेगी। और लाइट और स्मोक ये दोनों से हम लोग क्या करते हैं, किसी भी आग को पहचान सकते हैं। अगर वो दूर भी जल रही है तो ये दोनों चीज़ हमें बताती है कि वहाँ आग लगी हुई है। ठीक है, और जो हीट है, जो हीट है वो आग को आगे बढ़ाने का काम करती है। अगर एक कागज़ में आग लगी है तो दूसरी कागज़ जैसे सटाएंगे वह तुरंत जल जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों ये तीनों चीज़ जो है वो आपको ध्यान रखना है। पहला है फ्यूल, दूसरा ऑक्सीजन और तीसरा है टेम्परेचर। ऑक्सीजन की जगह कई, अ, कई लोग एयर भी लिखते हैं और बोलते हैं। ठीक है, तो फ्यूल में क्या क्या है, फ्यूल में सॉलिड, लिक्विड और गैस, ये तीनों आते हैं। अगर ये तीनों रहेंगे तो ही फ्यूल कहलाएगा और वो आग जलेगा। ठीक है, ऑक्सीजन, कितना मिनिमम ऑक्सीजन चाहिए, तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे एनवायरनमेंट में यानी पर्यावरण में 21% ऑक्सीजन है, तो कितना रहना चाहिए मिनिमम? मिनिमम अगर 16% भी रहा तो आग जल उठेगा। ठीक है, क्योंकि हर जगह ऑक्सीजन का लेवल अलग-अलग होता है, तो 16% रहा तभी आग जलेगा। और अगर मान लीजिए उससे कम है, जैसे 14 है 15 है, तो क्या होगा, आग जलेगा नहीं, उससे धुआँ निकलते रहेगा। आप कई बार देखे होंगे लोग उसमें फूंक मारते हैं, फ़ैन चलाते हैं, तब वो आग पकड़ता है। ठीक है, उसे रिक्वायर्ड ऑक्सीजन चाहिए जितना उसको ज़रूरत है जलने के लिए। अगर वो, अगर वो ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो वो क्या होगा, फिर धुआँ निकलते रह जाएगा, आग नहीं पकड़ेगा। ठीक है, थर्ड है source of heat. Source of heat क्या है, जैसे स्पार्क है, फ्लेम है, सनलाइट है, ये सब सोर्स ऑफ हीट है डिफरेंट types के, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये, ये जो है fire triangle, इसमें क्लियर कट लिखा हुआ है ऑक्सीजन, हीट, फ्यूल, ठीक है। आप इसे प्रेफर कर सकते हैं अपने नोट्स के लिए या Interview के लिए, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों इसमें देखिएगा कि हम लोग बचपन में ये वाला जो एक्टिविटी है करते थे, एक लेंस को लेकर हम लोग किसी कागज़ को जलाते थे, ठीक है। तो इसमें देखिए ये जो, ये जो चीज़ है ये फ्यूल है, ठीक है। सनलाइट जो है, सनलाइट से उसे हीट मिल रहा है और एयर में ऑक्सीजन है, इसलिए ये तुरंत जल उठता है, ठीक है। तो ऐसे इसमें आग पकड़ता है। कोई भी मैग्नीफाइंग ग्लास जब हम लोग लेंगे और उसका जो उस पर सनलाइट जो है वो अगर उसके सेंटर से गुजरेगी तो फिर वो किसी भी फ्यूल को जला देगी। ये हम लोग बचपन में करते थे, उसका एक एग्जाम्पल है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। I hope आपका जो फायर का कंसेप्ट है वो क्लियर हुआ होगा। अब आगे है कंसेप्ट ऑफ tetrahedron. कई बार आपने ट्रायंगल भी सुना होगा, उसके बाद आपने tetrahedron भी सुना होगा, तो क्या मतलब होता है इसका? तो दोस्तों ये जो ट्रायंगल वाला कंसेप्ट है ये हमारा क्लासिक कंसेप्ट है, ये पुराना कंसेप्ट है, ठीक है, बेसिक कंसेप्ट जिसको बोलेंगे। उस कुछ जब ये कंसेप्ट हम लोग काफ़ी पढ़े और फिर उसके बाद हम हमारे पास एक नया कंसेप्ट आया, वो आया कंसेप्ट ऑफ tetrahedron. तो ये क्या बोलती है, ये हम ये कहती है कि किसी भी आग को जलने के लिए फ्यूल चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, हीट चाहिए और वो रिएक्शन होना चाहिए। चेन रिएक्शन होगा तभी ये तीनों काम करेगा, ठीक है। जैसे कि दोस्तों आप भी देखे होंगे कि अगर आपके घर में तीनों रखे हुए हैं, फ्यूल भी है, हीट भी है, ऑक्सीजन भी है, ठीक है, जनरली हर घर में होता ही है, तो ये तीनों रखे हुए तो आग क्यों नहीं लग रहा है? आग नहीं लगने का रीज़न है चेन रिएक्शन। वहाँ पर कोई भी चेन रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो जब हम इस ट्रायंगल में चेन रिएक्शन को इंट्रोड्यूस कर दिए तो फिर ये बन गया tetrahedron, इसलिए हम लोग फिर उस ट्रायंगल को tetrahedron के नाम से भी जानने लगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसमें किसी भी फायर में आपको ध्यान रखना है एक चीज़, जैसे वेपराइजेशन। वेपराइजेशन जो है दोस्तों, वेपराइजेशन होता है तभी आग कंटिन्यू जलती है। अगर वेपराइजेशन नहीं होगा तो आग कंटिन्यू नहीं जलेगी, ठीक है। जैसे हम लोग पहले आता था एक लालटेन जिसमें नीचे किरोसिन तेल डालते थे और ऊपर एक बत्ती रहती थी, तो वो जो किरोसिन थी वो वेपराइज होता था और वो उस, उस बत्ती को जलाती थी, ठीक है। वही सेम इसमें भी होता है, कैंडल में भी, ठीक है। तो किसी भी आग को जलने के लिए वेपराइजेशन प्रोसेस बहुत मस्ट है, ये होना ही चाहिए। अगर ये प्रोसेस नहीं होगा तो आग कंटिन्यू नहीं होगा, ठीक है। इसलिए ये टर्म्स भी आपको याद रखने हैं। तो दोस्तों अब हम लोग पढ़ते हैं what is types of fire, classificationoffire, ठीक है। तो जो हमारा सबसे पहला क्लास है वो क्लास ए। तो इसका डेफिनेशन क्या है, fire in ordinary combustible materials such as paper, wood, textile, jute etcetera. ये सब चीज़ कोई भी सॉलिड चीज़ में जब आग लगती है वो क्लास ए में आती है। अगर इसे हम दूसरे भाषा में कहें, a fire, a fire which gives ash as फाइनल प्रोडक्ट, ठीक है, जो ऐसा आग जो लास्ट में राख छोड़ता है, ठीक है, एज अ फाइनल प्रोडक्ट, उसे हम लोग क्लास ए में काउंट करते हैं, ठीक है। तो हमेशा आपको याद रखना है क्या कि क्लास ए में कौन आता है, सॉलिड मटेरियल्स ओनली, ठीक है। इस अब सॉलिड अगर क्लास ए में आग लगता है तो इसको हम लोग बुझाएंगे कैसे, इसके लिए हम लोग वाटर यूज़ कर सकते हैं, सैंड यूज़ कर सकते हैं यानी बालू, और ए टाइप fire extinguisher. जिस भी fire extinguisher पे आपको ए लिखा होगा, आप देखे होंगे डिफरेंट types के fire extinguisher, और fire extinguisher के पीछे बड़े बड़े अक्षरों में लिखा रहता है ए बी सी इस टाइप का। तो जहाँ जिस भी fire extinguisher पे बड़ा सा ए लिखा हुआ है वो हम लोग क्लास ए पे अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो सेकंड जो है हमारा क्लासिफिकेशन वो है class B, fire in flammable liquid such as petroleum products, organic solvents, oil, paints, varnish etcetera, यानी लिक्विड मटेरियल, कोई भी लिक्विड मटेरियल वो हमारा क्लास बी में आता है, फ्लेमेबल लिक्विड्स, ओके। अगर फ्लेमेबल लिक्विड्स में आग लगा तो हम लोग इसको बुझाएंगे कैसे, उसके extinguisher में आता है foam based extinguisher, DCP type, DCP का फुल फॉर्म होता है dry chemical powder, CO two and sand. आप पेट्रोल पंप को एज एग्जांपल ले सकते हैं, वहाँ पे देखिएगा हमेशा सी ओ टू और सैंड आपको रखा हुआ मिलेगा, बकेट में सैंड का तीन चार बकेट हमेशा रखा हुआ मिलेगा। और अगर आप किसी पेट्रोल पंप में आग लगे हुए देखे होंगे तो वहाँ देखिएगा नॉर्मल वाटर का कभी काम नहीं करता है, एक झाग वाला जो पानी आएगा वो जब उसमें मारेंगे तभी वो बुझेगा, ठीक है। वही है फोम बेस्ड extinguisher, ये आपको ध्यान रखना है क्लास बी के लिए, ठीक है दोस्तों। आगे है क्लास सी। क्लास सी है fire involving gaseous substance such as methane, propane, butane, acetylene, nitrogen, hydrogen etcetera. कोई भी गैस, गैस में अगर फायर होता है तो वो क्लास सी में काउंट होता है, ठीक है। इसके साथ ही साथ electrical fire, electrical fire class C में काउंट होता है, ठीक है। ये ट्रिकी क्वेश्चन है और अक्सर फायर का अगर क्वेश्चन आता है तो ये, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इलेक्ट्रिकल फायर किस क्लास में आता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना हमेशा कि इलेक्ट्रिकल फायर जो है वो क्लास सी में काउंट होता है, ठीक है। तो इसको अगर क्लास सी और लाइव इलेक्ट्रिकल्स में फायर होता है तो कैसे एक्सटिंग्विश करेंगे ये हम लोग देखते हैं। सैंड यूज़ कर सकते हैं, डीसीपी टाइप यूज़ कर सकते हैं, सी ओ टू यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें गौर करने वाली बात यह है कि नेवर यूज़ वाटर और DCP type fire extinguisher for electrical fire. अगर कहीं भी बिजली वाली आग लगी हुई है तो उसमें पानी का यूज़ एकदम नहीं करना है और डीसीपी टाइप का fire extinguisher एकदम यूज़ नहीं करना है। क्यों? क्योंकि डीसीपी टाइप का जो fire extinguisher होता है वो उस इक्विपमेंट को ख़राब कर देगा, इसलिए हम लोग इसको यूज़ नहीं करते, क्योंकि जो भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होता है काफ़ी महंगे होते हैं, कंपनी उस पर काफ़ी खर्च करती है, ठीक है। इसलिए हम लोग डीसीपी टाइप fire extinguisher कभी भी यूज़ नहीं करते हैं। Class D, fire burning combustible metals powder such as magnesium, aluminium, zinc, potassium, sodium E T C. कोई भी मेटल में जो आग लगता है वो क्लास डी में आता है। बहुत सारी कंपनी है जो मेटल के साथ ही अपना प्रोडक्ट बनाती है, ठीक है। अगर उस टाइप की कंपनी में आग लगता है तो कभी भी अगर क्लास डी यानी मेटल्स में आग लगा तो हम लोग केवल सैंड यूज़ करते हैं और कुछ नहीं, ठीक है। क्यों? क्योंकि सभी fire extinguisher में किसी में मान लीजिए सी है, किसी सी ओ टू है, किसी में डी सी पी है, किसी में फोम बेस्ड है, तो ये सभी खुद में खुद एक केमिकल है। अगर केमिकल केमिकल में रिएक्शन होगा तो फिर कुछ और आउटपुट आ सकता है, इसलिए हम लोग सैंड यूज़ करते हैं हमेशा, ठीक है। ये ट्रिकी क्वेश्चन है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है क्लास के। क्लास के में एक्चुअली आता है kitchen fire, fire involving cooking fats, oil, grease E T C. आपने देखा होगा जो होटल्स होते हैं, रेस्टोरेंट होते हैं, उनकी अगर किचन में आपने कभी झांका होगा तो उनके दीवार देखे होंगे काफ़ी काला रहता है, ठीक है, उस पर क्लियर सी जम जाती है रेगुलर खाना पकाने से। तो कई बार क्या होता है कि जब हम लोग फ्राई पैन में तड़का मारते हैं तो उस जो आग निकलता है वो दीवार पर चले जाता है और फिर वो पूरे घर में आग लगा देता है, ठीक है। इस तरीके से किचन फायर होता है। तो ये एक्चुअली क्लास बी का ही एक सब क्लास है, ठीक है। तो इस टाइप का अगर आपको कहीं भी फायर मिलेगा जो कि किचन फायर होगा तो उसमें हम लोग फोम बेस्ड extinguisher यूज़ करेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ भी ऑयल वगैरह है, ठीक है, ये हमेशा आपको ध्यान रखने हैं। तो दोस्तों आज का जो हमारा स्लोगन है वो भी फायर से रिलेटेड है। Fire destruction is one man's job, fire prevention is everybody's job, ठीक है। फायर डिस्ट्रक्शन, अगर फायर लगना एक आदमी का काम है, लगाने का एक आदमी का काम है, बट उससे बचाव करना सभी का जिम्मेदारी है, ठीक है, ये हर किसी का जॉब है, इसलिए कभी भी आग लगे तो आपको हमेशा उसमें हाथ बटाना है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इस video को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दें, अपने दोस्तों के साथ इस video को शेयर करें और लाइक बटन पर क्लिक कर दें। Thanks.